हेलो बच्चों, सो आज हम करेंगे लेसन एट और लेसन एट है अ ट्रीट फॉर mosquitoes, यानी मच्छरों की दावत। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बात हुई, हमने तो इंसानों की दावत सुनी थी, मच्छरों की भी दावत होती है। हाँ बच्चों, मच्छरों की दावत के बारे में हम इस लेसन में पढ़ेंगे, लेकिन अब यहाँ पर कुछ चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगी। जो मच्छर जो होते हैं ना बच्चों, बहुत सारी बीमारियाँ फैलाते हैं। और सबसे पहले बात करूँगी जो blood test होता है ना, blood test किया जाता है, जिससे क्या होता है, malaria का टेस्ट होता है जिससे। तो रजत आज बहुत दिनों के बाद स्कूल आया है, सभी बच्चे उसे घेर कर खड़े हो गए। अब आरती पूछती है, अब तुम कैसे हो? तो रजत बताता है, ठीक हूँ मैं अब। जसकिरत बोलती है, घर पर तो खूब खेलते होगे। रजत कुछ चिढ़कर बोलता है, बुखार में खेलने का दिल ही नहीं करता, ऊपर से करवी दवाई भी खानी पड़ी और खून का ब्लड, मतलब इन, रजत ने बोला, और मुझे एक blood test भी कराना पड़ा। अब जसकिरत, blood test वो क्यों, उसमें तो बहुत दर्द हुआ होगा। तो रजत बताता है, नहीं, जब सुई मुझे चुभी, निडल जब उसने प्रिक किया मेरे फिंगर को, then I felt like an ant bite, तो ऐसा लगा जैसे चींटी ने काटा हो। और दो तीन बूंद खून लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे क्या है, malaria है। अब नैन्सी बताती है, malaria तो मच्छर के काटने से होता है। तो रजत बताता है, हाँ, पर पता तो खून blood test कराने से ही चलता है। जसकिरत बताती है कि उसके घर में तो आजकल बहुत मच्छर है, पर मुझे तो malaria नहीं हुआ। नैन्सी बताती है, अरे भाई, malaria हर मच्छर के काटने से थोड़े ही ना होता, वह तो बीमारी वाले मच्छर से ही होता है। तो आरती बताती है, मुझे तो सारे मच्छर एक ही जैसे दिखते हैं। रजत बताता है, हाँ वो तो है, लेकिन होते तो अलग-अलग होंगे, तभी तो वो कोई किसी के काटने से malaria होता है और किसी से नहीं होता। बच्चों देखो, अब blood test कैसे होता है, तो malaria के टेस्ट के लिए बच्चों, जैसे आप तस्वीर में देख पा रहे हो, एक ग्लास स्लाइड पर क्या किया जाता है, कुछ ड्रॉप्स डाला जाता है ब्लड की और इस तरह से blood test किया जाता है। और यहाँ पर क्या है, malaria जो हो ना किससे फैलता है, तो वो फीमेल एनोफिलिस mosquito है, जिसकी से ये वो मच्छर है जो malaria को फैलाता है। इसके अलावा डॉक्टर मरियम स्लाइड को माइक्रोस्कोप से देखते हुए, इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हज़ार गुना बड़ा दिखता है, इसलिए खून के अंदर की जो छोटी-छोटी माइन्यूट चीज़ें हैं, जो, आ, जो, आ, क्या होता है, जो बीमारी काउज करने वाले ऐसे छोटे-छोटे कोई, आ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसको वो देख पाती है और वो बड़े बड़े देख पाती है। नैन्सी बताती है, क्या वो उसी जगह से खून लिया था जहाँ पे मच्छर ने काटा था? तो रजत ने बताया, नहीं भाई, मच्छर ने कब और कहाँ काटा ये तो मुझे भी नहीं पता। तो नैन्सी ने बोला, खून में क्या क्या दिखा होगा, उसमें क्या क्या होगा जिससे malaria का पता चल पाया? चलो बच्चों, ऐसे सवाल सुनने के बाद आपको बताती हूँ क्लिनिकल रिपोर्ट कैसी होती है। तो आप यहाँ जो देख रहे हो ना, ये क्लिनिकल रिपोर्ट है एक, कुछ इस तरह से होती है जिसमें कि पैथोलॉजी का नाम लिखा होता है कि कौन सी पैथोलॉजी से बनाई गई है। फिर नेम है, देखो ये रजत है ना, रजत का नाम लिखा है, उसकी एज लिखी है, और फिर क्या लिखा है, डायग्नोसिस किया गया है किस चीज़ से वो लिखा है, और जो रिजल्ट है ना वो लिखा गया है कि malarial parasite found found in blood sample. अब malaria की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। बच्चों, एनीमिया क्या है? एनीमिया आरती यहाँ पर पूछती है, blood test तो मेरा भी हुआ था, सिरिंज में भरकर खून लिया था और टेस्ट में फिर क्या निकला था, एनीमिया निकला था। तो अब रजत पूछता है कि वो क्या होता है। आरती बताती है, डॉक्टर ने कहा कि ब्लड में हीमोग्लोबिन या फिर आयरन की कमी होने से उसे एनीमिया हो गया है। तो डॉक्टर ने बहुत सारी मेडिसिन दी जो उनका स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए खाने के लिए दी, और एनीमिया में गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां खाने को कहा, और ये बताया कि इनमें आयरन होता है जो खाने में आप अगर शामिल करोगे तो आपका एनीमिया ठीक हो जाएगा। तो नैन्सी कहती है, कहीं उन्होंने मजाक तो नहीं किया, भाई खून में लोहा कैसे होता है? जसकिरत बताती है, कल अखबार में इस बारे में आया था। रजत हंसते हुए, तो फिर तुमने लोहा खाया? आरती, ओहो, यह कोई चाबी वाला लोहा थोड़े होता है, पता नहीं कैसा होता होगा, पर जब मैंने खूब सब सब्जियां खाई तो मेरा हीमोग्लोबिन बढ़ गया। बच्चों, ब्लड की जो है ना कोई रिपोर्ट अगर आपके घर में किसी की टेस्ट हुई है तो आप अपने बड़ों से मांग करके वो टेस्ट रिपोर्ट ज़रूर देखना कि क्या-क्या लिखा होता है उसमें। बच्चों, दिल्ली के स्कूलों में एनीमिया की वजह से बहुत परेशानी हुई थी। 17 नवंबर 2007 को दिल्ली नगर निगम ने बहुत सारे स्कूल में हजारों बच्चों की एनीमिया का शिकार पाया। क्या-क्या बच्चों को उन्होंने जब blood test कराया तो बच्चे बहुत शारीरिक और जो है ना रूप से कमज़ोर थे और उनके टेस्ट में उन्हें एनीमिया पाया गया, उन बच्चों को एनीमिक पाया गया। बच्चों एनीमिया से क्या होता है, हमारी बॉडी पर, हमारे दिमाग पर, सब तंदुरुस्ती पर, सब पर इसका असर होता है, जिस कारण से आप ठीक से बड़े नहीं हो पाते, वो उतने एक्टिव नहीं होते। जब उन्हें पढ़ाया जाता है तो उन्हें समझने में भी परेशानी होती है, वो काफ़ी थके थके होते हैं। तो आजकल स्कूल में बच्चों के हेल्थ कार्ड भी बन रहे होंगे, तो बन रहे हैं तो आपके भी होंगे बच्चों हेल्थ कार्ड, और उनकी रेगुलरली जांच की जाती है, जिससे कि अगर बच्चा एनीमिक है तो उसको आयरन की दवाई दी जाती है। बच्चों देखो यहाँ पर एक क्लिनिकल रिपोर्ट है, पैथोलॉजी टेस्ट की ये रिपोर्ट है, जिसमें पाया गया है कि आरती जो है ना वो एनीमिया हो गया उससे। और हीमोग्लोबिन देखो बच्चों, हीमोग्लोबिन है ना कितना होना चाहिए, हीमोग्लोबिन का जो रे, रेंज है ना नॉर्मल ट्वेल्व टू सिक्सटीन होना चाहिए, लेकिन ये टेन पॉइंट फाइव है, यानी कि वो एनीमिक है। तो जब आपका रिपोर्ट रेंज से ना कम हो जाता है तो आप एनीमिक हो जाते हैं, मतलब आपके हीमोग्लोबिन की कमी है आपके शरीर में, और जिससे क्या होता है आपकी इम्यूनिटी पर सीधा-सीधा असर होता है, आप जल्दी थक जाते हो। तो बच्चों ये सब चीज़ों से आपको सावधान रहना है। और देखो एक ज़रूरी बात है कि malaria से बचने के लिए आपको क्या करना है, कुछ सावधानियां बरतनी है। आप अक्सर है ना अपने टीवी पर हर जगह ऐड देखते होगे, क्या है तो malaria है ना, आ, यहाँ पर एक इस तरह की पोस्टर लगी हुई है जो स्कूल के बाहर लगी है। आप भी ऐसी पोस्टर अपने क्लासरूम के बाहर, अपने कमरे में लगा सकते हो। अब क्या क्या लिखा है इसमें, beware are you inviting mosquitoes. क्यों? अगर क्या आसपास पानी इकट्ठा हो रहा है तो आपको इसमें मच्छर जो है ना आराम से अपने एग्स को ले कर सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि आसपास पानी इकट्ठा ना होने दे, गड्ढों को भर दे और पानी के बर्तन, टंकी और कूलर को साफ रखें और हर हफ्ते इसे सुखाएं। मच्छरदानी का इस्तेमाल करें जब आप सोते हो और गड्ढे में भरे पानी के ऊपर मिट्टी का तेल छिड़क दें जिससे कि मॉस्किटो की ब्रीडिंग रुक जाए। देखो बच्चों यहाँ पर जो आपने देखा ये, अब ये पोस्टर बहुत सारी चीज़ें बताती है। रजत बताता है the poster says something about larva, what are those. अब रजत को उत्सुकता हुई जानने की कि यहाँ पे लार्वा के बारे में बताया गया है, वो क्या होते हैं। तो नैन्सी बताती है मच्छरों के छोटे बच्चे, देखो जैसा कि ये ग्लास में दिखाया गया है आपको बड़ा करके, ये मॉस्किटोज़ के लार्वा हैं। वो लार्वा क्या होता है जो बिल्कुल मत दिखने में मच्छर जैसे नहीं होते, और ये आपने कई जगह हो सकता है देखे भी होंगे। आपके घर के पीछे घर रखे बहुत दिनों से पानी पड़ा था, कोई पतीला रखा है जिसमें पानी पड़ा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर मच्छर जाकर वहाँ पर अपने लार्वे दे देते हैं, जो अंडे देते हैं वही उन्हीं से ये बड़ा होकर लार्वा बनता है, फिर ये बड़े होकर मच्छर बन जाते हैं। तो ऐसे में क्या करना है, तो फिर आपको जल्दी से ही उन पानी को फेंक देना है और उसको सुखा देना है उस बर्तन को जहाँ पर आप ऐसा देखते हो। अब जसकिरत बताती है, मुझे साजिया आंटी ने बताया कि मक्खियों से भी बीमारी होती है, पेट की बीमारी। मक्खियाँ तो काटती नहीं है पर वो बीमारी कैसे फैलाती होगी। बच्चों, मक्खियाँ इधर उधर जाती है और अपने जो पैर होते हैं ना उसमें चिपक जाती है, वो जो इधर जैसे वो गंदी चीज़ों पर बैठती है तो वहाँ चिपक जाती है और फिर जब वो अच्छी चीज़ पे बैठती है तो उसे वो छोड़ देती है, तो जिससे बीमारियाँ फैलती है बच्चों। अब मक्खियों से भी बहुत सारी बीमारियाँ फैलती है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन आंसर्स में बता दूंगी यहाँ पर बच्चों, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर एक सर्वे रिपोर्ट है जिसको थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है यहाँ पर कि आ, दो ग्रुप में सर्वे करना था और सर्वे रिपोर्ट कुछ इस तरह से है कि स्कूल के नल के पास कुछ हरा हरा सा था, जिसे क्या कहते हैं, जो एक तरह का पौधा होता है, काई होता है जिसे, और अलगी होता बच्चों एक्चुअली वो, जिसको हिंदी में हम काई बोलते हैं, जिसकी वजह से फिसलन होती है और बारिश के मौसम में ये बहुत बढ़ जाता है। हमें तो लगता है ये पानी में उगने वाले छोटे पौधे हैं। ग्रुप टू ने ने देखा कि तालाब के छोटे छोटे पौधों से भरा है और देखने पर ये पानी नज़र ही नहीं आता। तो एक आंटी ने बताया कि पौधे अपने आप ही उग गए हैं, तालाब के आसपास ये अपने आप ही उग गए हैं और खुद ही वो ग्रोथ करते हैं, इसको कोई लगाते नहीं है, लगाया नहीं जाता। और तालाब के आसपास गड्ढों में भी पानी जमा है, इसमें भी कई लार्वे देखने को मिले। पौधों को छूने पर बहुत सारे मच्छर जो छुपे थे वो उड़ गए। जसकिरत को लगता था यह गंदा तालाब पास में है, इसलिए इसके घर में इतने मच्छर हैं। अब बच्चों एक यहाँ पे कहानी है मच्छर के काटने की। A scientist peep into a mosquito stomach. एक मज़ेदार किस्सा है बच्चों, आज से लगभग सौ साल पहले की बात है। एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने पता लगाया कि जो malaria है ना, malaria मच्छर से फैलता है। चलो उनकी ही कहानी उनसे सुनते हैं। वो इस बारे में क्या कहते थे, वो कह वो बताते हैं, मेरे पिता जो है ना इंडियन आर्मी में थे, इंडियन आर्मी में जनरल थे, तो उन्होंने डॉक्टरी की पढ़ाई करी, लेकिन उनकी दिलचस्पी जो है ना वो कहानियाँ पढ़ने, कविता लिखने, संगीत और ड्रामे में थी। खाली समय में वो यही सब किया करते थे। उस समय malaria से बहुत जाने जाती थी। यह बीमारी बारिश और दलदल वाले इलाकों में पाई जाती थी। कुछ लोगों का सोचना था कि गंदगी में कुछ जहरीली गैस होती है जिससे यह बीमारी फैलती है। एक डॉक्टर ने malaria के मरीज से ब्लड में माइक्रोस्कोप से बहुत छोटे छोटे बारीक जीवाणु देखे बच्चों, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये जो जीवाणु है ये ब्लड में कैसे पहुंचते होंगे।
तो उस समय जो उनके साइंस टीचर थे उसने अंदाज़ा लगाया और कहा कि मुझे लगता है शायद malaria मच्छर से फैलता है। इसकी जांच करने के लिए इन्होंने दिन रात मच्छरों के ये पीछे पड़ गए। अब एक एक करके मच्छर को पकड़ते, उनके पीछे बोतल लेकर दौड़ते और फिर malaria के मच्छरों को मच्छरदानी में बिठाकर उन मच्छरों को दावत देते। एक मच्छर को अपना खून चुसाने के लिए जब मरीज को एक को एक आना मिलता। उस समय मुझे सिकंदराबाद के अस्पताल में वो दिन हमेशा याद रहेंगे कि मच्छर को काट कर खोलना और उसके पेट के अंदर ताक झांक। एक बार मैं भी malaria का शिकार हो गया। माइक्रोस्कोप पर झुककर बारीकियां देखते देखते शाम तक आंखें जैसे धुंधला सी जाती थी, गर्दन अलग अकड़ जाती। इतनी गर्मी थी फिर भी पंखा नहीं झल सकते थे क्योंकि हवा से मच्छर उड़ जाते। माइक्रोस्कोप में यह सब करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं लगा। एक दिन किस्मत मेहरबान हो गई, हमने कुछ मच्छर पकड़े जो दिखने में थोड़े अलग थे। इनका रंग भूरा था, पंख छींटेदार थे। उनमें से एक मछली के पेट में देखते देखते कुछ काला काला सा दिखा। गौर करने पर पता चला कि वे छोटे छोटे जीवाणु बिल्कुल वैसे ही थे जैसे इन्होंने जो malaria के जो पेशेंट से ब्लड निकाला था उस ब्लड में थे, ठीक वैसे ही मिला। इससे इनको एक प्रूफ मिल गया कि जो मच्छर है ना वो malaria जो है मच्छर से ही फैलता है। रोनाल्ड रॉस दिसंबर 1902 में वो मेडिसिनल वर्ल्ड में एक उनको बहुत बड़ा प्राइज़ दिया गया, जिसे बोला जाता है नोबेल प्राइज़। बच्चों 1905 में मरते हुए भी वो कहते रहे कि कुछ ढूंढ लूँगा मैं, कुछ नया ढूंढ लूँगा, I will find something, I will find something new. बच्चों रोनाल्ड रॉस को दिया गया ये अवार्ड। और आ, आपके आसपास, घर के आसपास बिल्कुल भी मच्छर जमा ना होने दें। बच्चों एक आना एक कॉइन होता है जो पहले इस्तेमाल होता था सिक्का, जो अब नहीं चलता। और रोनाल्ड रॉस को की जो आपकी जो जो कहानी सुनी वो साइंटिफिक एक इन्वेंशन के बारे में थी और जो उन्होंने साइंटिफिक इन्वेंशन किया, ये कहानी से हमें शिक्षा लेनी चाहिए कि सिकंदराबाद के एक छोटे से मामूली से अस्पताल में बहुत सारे ऐसे प्रयास से कुछ कामयाब रहे, कुछ नहीं भी रहे। कैसे अद्भुत जानकारी दुनिया को मिली। इस तरह बीमारियों के इलाज के बारे में कई सारी कहानियाँ बच्चों हम इकट्ठी कर सकते हैं। और malaria का ट्रीटमेंट सिनकोना से किया जाता है बच्चों, सिनकोना की छाल से किया जाता है। तो आशा करती हूँ आप भी अपने घर के आसपास पानी इकट्ठा नहीं होने देंगे, आप सूखा रखेंगे और अगर पानी है तो आप उसे साफ करते रहेंगे। तो जल्दी ही मिलते हैं। इस क्वेश्चन, इस लेसन के सारे क्वेश्चन आंसर्स आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगी, जहां से आप अपने नोट्स तैयार कर लेना। और जल्दी ही मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेसन में, नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक के लिए don't forget to like, share and subscribe and thanks for watching.